नमस्कार मैं वो विशेक त्यागी सूपर फोर में पाकिस्तान के खिलाप शांदार मुकाबले में टीम इंडिया ने बहुत शांदार बलेबारी करी बाच्चा रोईशर्मा की करी या फिर केल राहूर या फिर विराट कोली की विराट कोली ने शांदार अर्शतक लगाया अ और सवाल खड़े हो रहे हैं रिशब पंद के सेलेक्शन के उपर क्योंकि रिशब पंद के लिए लगातार लोग आवाज उठा रहे थे जब मैच शुरू नहीं हुआ था तब लगातार लोग ये कह रहे थे क्रिकेट फैंस की आवाज थी कि रिशब पंद को मैच में दिया दिनेश कार्थिक को जब टिम इंडिया ने बाहर किया तो रिशब पंथ ने ऐसा गलत शोट खेला जिसके बाद अब सोशल मीडिया पर रिशब पंथ की आलोच नहीं हो रही हैं उनके खेल पर सवाल ख़ले हो रहे हैं और सबसे बड़ी बात रिशब पंथ की क्लास रो सर्केट गिरते चले जा रहे थे तब आपने जिम्मेदारी से शोट नहीं खेला यह तस्वीर आप देख सकते हैं कि इस त्रीके से रुषप पंथ कि क्लास लगाते वीय नजरा रहे हैं । पंद को समझाते नजर आ रहे हैं रिशप पंद से बात करते हैं और रिशफ पंद जबाद से यृध या आपने शोर्ट क्विण खेला। आपको बता देज़ें। कि रिशब पंप के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी थी। रिशब पंप को आज मोंखा दिया गया था। रिशब पंप को मोंखा दिया गया। लेकिन रिशब पंप एक गलत शोट खेल कर, जिस तरीके से वो लगातार अपने गलत शोट पर आउट होते हैं उसी तरीके से रिशब पंथ आज भी आउट होकर पवेलियन चले गए और टीम इंडिया को मुश्किल में डाल गए अगर रिशब पंथ की जगा दिनेशकारतिक होते तो शायद टीम इंडिया बैतर तरीके से फिनिश कर सकती थी बैतर तरीके से रन बना सकती थी कम से कम बेस रन टीम इंडिया के कम रह गए इसलिए रिशब पंथ के उपर सवाल है रिशब पंथ के शोट पर सवाल है और वही किलास रोई शर्माने लगई तो आपका रिशब पंद की बनेवाजी पर क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो चेले के तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा